Guys welcome to earning secrets. आज मैं rupee way personal loan application के रिव्यू करने जा रहा हूँ। तो आप लोग देख सकते हो यही एप्लीकेशन है, 4.4 स्टार इसका रेटिंग है और 50 के से भी ज़्यादा यहाँ पे डाउनलोड्स है। तो ये एप्लीकेशन कैसा है, रियल है या फेक है, इस एप्लीकेशन पे आप लोगों को लोन मिलेगा या नहीं मिलेगा, कितने का लोन मिलते हैं, इंटरेस्ट रेट कितना है, रिपेमेंट आप लोगों को कितने दिनों में करना पड़ेगा, क्या क्या प्रॉब्लम्स आते हैं इस एप्लीकेशन पे, वो सारी चीज़ें आप लोगों को आज की इसी वीडियो में बताएंगे। बस एक छोटा सा रिक्वेस्ट है गाइस कि काइंडली मुझे सपोर्ट कीजिए। अगर आप लोग सपोर्ट नहीं करोगे तो कभी भी मैं आगे ग्रो ही नहीं कर पाऊंगा, तो काइंडली सपोर्ट कीजिए गाइस। तो इस एप्लीकेशन के बारे में कुछ हम लोग पहले देख लेते हैं कि ऑनलाइन पर्सनल लोन एप्लीकेशन है। यहाँ पे आप लोगों को एक लाख तक लोन मिल जाएंगे। मिनिमम फाइव थाउजेंड का आप लोग लोन यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, उससे कम नहीं मिलते हैं। मैक्सिमम फाइव लाख, फाइव लाख तक आप लोगों को मिलेंगे। जो इंटरेस्ट रेट है इस एप्लीकेशन पे अराउंड थर्टी परसेंट के आसपास आप लोगों को पेमेंट करना पड़ेगा और रिपेमेंट पीरियड आप लोगों को शॉर्ट मिलेंगे, जैसे कि फिफ्टीन डेज, एक महीना ऐसा ही रिपेमेंट पीरियड मिलेंगे, उससे ज़्यादा आप लोगों को रिपेमेंट पीरियड नहीं मिलता है। यहाँ पे लिखा हुआ है कि लॉन्ग पीरियड के लिए आप लोगों को लोन देगा, लेकिन एक्चुअली ये एप्लीकेशन लॉन्ग पीरियड के लिए नहीं देता है। और एक बात है कि इस एप्लीकेशन पे आप लोगों को प्रोसेसिंग फीस पे करना है। अप टू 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 थ्री परसेंट आप लोगों को एज ए प्रोसेसिंग फीस इस एप्लीकेशन पर देना पड़ेगा, तो इसके बारे में भी आप लोगों को ध्यान रखना है। अभी एलिजिबिलिटी कंडीशंस क्या है कि आपके पास मंथली स्टेबल इनकम होना पड़ेगा, आपकी एज एटीन ईयर्स से ज़्यादा होना पड़ेगा और आपको इंडिया से होना पड़ेगा, आपके पास आधार कार्ड, pan card और आपकी बैंक अकाउंट स्टेटमेंट भी होना पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें अगर आपके पास है तो आप लोग आसानी से इस एप्लीकेशन से लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। अभी अप्लाई कैसे करें तो बहुत ही आसान है। इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, यहाँ पे केवाईसी कंप्लीट करना है, उसके बाद आप लोग आसानी से पर्सनल लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर आप लोग इस एप्लीकेशन का rupee way एप्लीकेशन का कस्टमर केयर कॉन्टेक्ट डिटेल्स के बारे में जानना चाहते हो तो यहाँ पे दिया हुआ है, कस्टमर केयर ईमेल दिया हुआ है, वर्किंग टाइम दिया हुआ है और एड्रेस भी दिया हुआ है, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। ओवरऑल एप्लीकेशन तो अच्छा ही है, नया एप्लीकेशन है, मतलब फिफ्टी फिफ्टी चांस आप लोगों को है। तो फिफ्टी परसेंट लोगों को ये एप्लीकेशन लोन देते हैं और फिफ्टी परसेंट लोगों को ये एप्लीकेशन रिजेक्ट भी कर सकता है। तो फिफ्टी फिफ्टी चांसेस है, ऐसा नहीं है कि जो भी अप्लाई करेगा उससे ही लोन मिल जाएंगे, ऐसा नहीं है। फिफ्टी परसेंट चांसेस है आपकी जो लोन एप्लीकेशन है वो रिजेक्ट भी हो सकता है।
अभी इस एप्लीकेशन पे जो मेजर प्रॉब्लम्स आता है, पहली प्रॉब्लम तो वही है कि लोगों को रिजेक्शन बहुत ज़्यादा मिलता है और दूसरा प्रॉब्लम ये है कि कुछ कुछ लोगों को रिपेमेंट के वक्त भी प्रॉब्लम आता है। लोग रिपेमेंट कर देते हैं लेकिन उनका जो स्टेटस है ना वो अपडेट नहीं होता है। बाद में कस्टमर केयर वाला कॉल करके परेशान करते हैं, मैसेज करके परेशान करते हैं। तो ऐसी कंडीशंस हमें दिखने मिला है फ़िलहाल के टाइम पे। तो फ़िलहाल के टाइम पे तो अच्छा खासा चल रहा है, तो आगे जाके कैसी परफॉर्म करेगा उसके बारे में तो हम लोगों को नहीं पता है। तो अगर आप लोग इस एप्लीकेशन से लोन लेना चाहते हो तो अपने हिसाब से भी थोड़ा आप लोगों को रिसर्च करना है। यहाँ पे जो भी रिव्यूज़ वगैरह है उसे पढ़ लेना, थोड़ा अपने हिसाब से भी रिसर्च कर लेना, तो आप लोगों को एक अच्छा आइडिया मिलेंगे। एप्लीकेशन सेफ है या नहीं इसके बारे में हम लोगों को कोई पता नहीं है और ये एप्लीकेशन आरबीआई के साथ भी रजिस्टर्ड नहीं है। तो आप लोग इस एप्लीकेशन से लोन लेके अगर रिपेमेंट नहीं भी करोगे तो भी आपकी सिबिल स्कोर या तो आपकी क्रेडिट स्कोर पे कोई भी इफेक्ट नहीं आएगा। तो काफ़ी लोग ये भी सवाल पूछते हैं। बाकी तो सारा कुछ सही है, ठीक से काम करता है। आप लोगों की क्या एक्सपीरियंस है इस एप्लीकेशन पे, या तो आप लोग क्या सोचते हो ये एप्लीकेशन रियल है या फेक है, उसके बारे में आप लोगों को कमेंट पे ज़रूर बताना है। अगर आप लोगों की कोई भी डाउट है, सवाल है, कुछ पूछना चाहते हो तो कमेंट पे ज़रूर बताओ। तो आज की वीडियो में इतना ही था गाइस, फिर मिलते हैं आप लोगों के साथ एक नई वीडियो में। तब तक के लिए bye bye guys, love you guys.